हाई फ्रेंज नमस्ते वेलकम बैक टू माई चैनल आज हम बनाएंगे बहुत ही बड़ी है रेसीपी इसलिए मैंने यहाँ पर तीन बैंगन ले लिया है इसको बीट से इस तरह से चीरा थोड़ा सा कट कर देना है इस तरह से चाकू से हमें तीनों बैंगन को इस तरह से इसको बाद मैं इसमें पानी डाल रही हूँ एक बरतन में हमें इसमें पानी डाल करके बॉयल होने के लिए छोड़ देना है सबसे पहले बैंगन को इससे धो लेना है उसके बाद इसमें चीरा लगाने के बाद हमें इसमें पानी डाल करके एक बरतन में इसको बॉयल करने के अभी देखिए ये दस मिनिट के बाद अंदर से देखिए बॉयल हो चुका है अभी हमें इसमें एक प्लेट में निकाल लेना है इसको तीनों बेंगन को हमें एक प्लेट में मैंने निकाल ली है इसके बाद हमें इसको थंडा होने के बाद हमें इसका जो डंटी इसी को ही नि निकाल रही हूं और हमें अंदर में इससी तरह से छेट कर लेना है और इसको इस तरह से चेक कर लेना है कि इसके अंदर कीड़ा है कि नहीं इस तरह से चेक करने के बाद हमें इसको इस तरह से थोड़ा सा चामच की सहते से मैस कर लेना है इसको तीनों मैंगन को हमें डरडरा म पहाई साबुद्जीरच पहाला हं चाटक के बारे two बाद प्यांच को चाटक में घूंटेडा और बंड़ी तो इसके बात हमें इसे ऑयल में थोड़ी दियर के लिए भून लेना है जब तक golden brown ना हो जाए तब तक हमें इसे भूनना है अभी इसका हलका सा color change हो गया है अभी इस टाइम में हमें 2 tomato काटके डालना है इसी में साथी में इसके साथ हमें इसे mix कर ले ना है अभी मैं साथी में डाल रही हूँ हल्दी पाउडर एकश मच, नमक, स्वादनुसर, मर्ची पाउडर एकश मच, धनियाँ पाउडर एकश मच सारे चीजों को हमें मिक्स कर लेना है एकी साथ और मिक्स करने के बाद यह टमाटर सॉप्ट होने तक हमें इससे भूनना है देखिए इस तरह से अभी सौब्ट हो चुका है टमाटर हमें इसमें डालना है आम का आचर आपके पास आम का आचर नहीं है तो आप आम का पाउडर भी डाल सकते हैं आम चूर पाउडर या फिर नीमू का रस भी डाल सकते हैं ये गरम मसाला इसके साथ ही हमें डाल देना है सारे मसाला को अच्छे से हमें पका लेना है उसके बाद मैंने इसमें डाल रही हूँ बैंगन उसके बाद हमें इसे चला लेना है अच्छे से आप आम चूर पाउडर या फिर खटाई थोड़ा सा डालेंगे इसमें कोई भी खटाई वाला आचार आप डालेंगे तो इससे ब प्रेंगन की जो भरता है इसमें जरूर आप आमचूर पाउडर या फिर कुछ खटाई थोड़ा सा डाल दीजिए देखिए इसका टेस्ट जो है दोगुना हो जाता है इसके बाद हमें इससे लो टू मीडियूम फ्लेम में दस मिनिट के लिए धक करके पकाना है इसके बाद अभी हो गया है दस मिनिट के बाद इसमें मैगी मसाला थोड़ा सा उपर से डालना है और धनिया पत्ती थोड़ा सा काट के डालना है अभी ढख करके हमें दो मिनिट के बाद हमें इसमें सर्प करना है देखिए ये बैंगन की भरता बहुत ही बड़ी है टेस्टी रेसीपी ऊश्पाइब आप करनेगे है यह रोटी के साथ आप पहुत यहां पर नाकर आओ एक बार विडियो फ जरूर ना करके कले अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए यहाँ पर रोटी के साथ आप खा सकते हैं चावल के साथ खा सकते हैं रोटी डाल चावल किसी के भी साथ आप खाएंगे ना इसका टेस्ट दुगुना बढ़ जाता है बहुत ही अच्छा लगता है थैंक यू फर वाचिंग